नमस्कार दोस्तों, लॉजिकल हिंदू यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आधोनिक समय में बुद्धी जीवी वर्ग, पुराणी भूत प्रेत, आत्मा, पुनरजन जैसी धारणाओं को मिठ्या करार देते हुए इस पर विश्वास करने वालों को अक्सर असभ्य, एवं अंध विश्वासी ठहराते हैं परंतु कैसा हो, यही बुद्धी जीवी वर्ग, आत्मा जैसी चीज़ पर न सिर्फ विश्वास करे, अपितु इससे भैभीत होकर अपनी घुटने टेक दे ऐसे ही एक घटना सामने आई भारत में बुद्धी जीवीयों का गड़ कही जाने वाली जवाहरलाल नहरू यूनिवर्सिटी से, जिसके माही हॉस्टल का रूम नंबर दस पिछले कई सालों से बंध है ऐसा क्यूं? कहानी शुरू होती है माही हॉस्टल के रूम नंबर दस में रहने वाले दो दोस्त मयंक और विवेक से दोनों यूनिवरसिटी के चात्र थे मयंक उत्तर प्रदेश के जासी का रहने वाला था जो स्पैनिश भाशा में एमे द्वितिय वर्श का चात्र था विवेक दिल्ली का रहने वाला था और मयंक का सहपाथी था एक बार मयंक ठंडियों की छुट्टियां बिताने घर गया इस दौरान मयंक ने अपना मोबाइल बंद किया हुआ था क्यूंकि वो छुट्टियों का पूरा मज़ा उठाना चाता था चुट्टिया खत्म हुई और मयंक हॉस्टल वापस आया परन्तु विवेक ने महसूस किया कि मयंक का स्वभाव कुछ बदला हुआ था उसने कक्षा में उपस्थित होना बंद कर दिया था वो अपने दोस्तों से भी नहीं मिलता था और वो अकसर रूम में बेट पर लेटा हुआ मिलता था विवेक द्वारा इसकी वज़ा पूछे जाने पर वो ठीक से जवाब नहीं देता था आखिर सबको हसाने वाले और चहरे पर हमेशा मुस्कान लिए थिठोलिया करने वाले मयंग के साथ ऐसा क्या हुआ कि वो इतना शांत रहने लगा विवेक कभी-कभी जब रूम में जाता तो उसे सारे कपड़े और रूम साफ मिलते कपड़ों पर बाकाइदा इस्तरी करके वो अलमारी में रखे हुए होते थे तथा कभी-कभी साफ कपड़े भी कीचड में सने हुए फर्श की धूल चाट रहे होते रूम इतना गद्दा मिलता कि उसमें सांस लेना भी मुश्किल होता एक दिन विवेक को हॉस्टल वार्डन ने अपने कक्ष में बुला भेजा शायद उससे कोई मिलने आया था विवेक द्वारा वहां पहुचने पर उसे पता चला कि मयंग के पिता जी उससे मिलने आये हुए थे विवेक ने उन्हें पहचान कर उनका चरण स्पर्श किया और बोला अंकल मैं अभी मयंग को बुलाता हूँ इतना सुनते ही मयंग के पिता की आँखों से आशु छलक पड़े और वो विवेक को गले लगा कर रोने लगे विवेक स्थब्ध था उसने मयंग के पिता के आशु पोचते हुए पूछा अंकल क्या हुआ? अब क्यूं रो रहे हैं? वार्डन ने जवाब दिया मयंग की एक महीने पहले रोट क्रोस करते हुए एक्सिडेंट से उसकी मौत हो चुकी है और उसके पिता जी उसका सामान लेने आये हैं ये सुनते ही विवेक बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा जब उससे होश आया तो उसने बताया कि मयंग छुट्टियों के बाद से उसके साथ रह रहा था विद्यालय प्रशासन के साथ ही किसी बुधी जीवी विद्यार्थी ने उस पे यकीन नहीं किया लेकिन विवेक ने वो हॉस्टल छोड़ दिया और उसमें न रहने का फैसला किया विद्यालय प्रशासन ने ये रूम दूसरे विद्यार्थियों को आवंटित कर दिया अगले विद्यार्थियों के साथ भी वही घटनाई हुई जो विवेक के साथ होती रहती थी शायद मयंग की आत्मा का मोह उस रूम के साथ मरने के बाद भी नहीं छूटा था और वो किसी दूसरे को इसमें नहीं रहने देना चाता था धीरे धीरे ये बात पूरे युनिवर्सिटी में फैल गई और अब कोई भी उसमें रहना स्विकार नहीं करता अब वो रूम बंद पड़ा है रहने वाले बताते हैं कि आज भी रात में उस रूम से मयंग की आवाजे आती हुई सुनी जा सकती है अब एक ही प्रशन उठता है कि आत्मा को कोरी कल्पना समझने वाला बुद्धी जीवी वर्क इस रूम में रहना क्यों स्विकार नहीं करता मैं आशा करती हूँ कि ये विडियो आपको पसंद आई होगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद